हेलो स्टूरेंट्स एंड फ्रेंड्स आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं उसका नाम है अडिशन और टू मेट्शिस कैसे हम टू मेट्शिस को एड़ कर सकते हैं और उसके लिए क्या कंडिशन होने चाहिए हमारे पास पहले मैं आपको इसका मीनिक लिखवाता हूं और इस जाहें हमारे फ्रेंट्स कात्र स्ट करो सिस्टर्ट कर छिएtóधर ना प्रेंट्स आडिए हम उसरी कात्री कर लेकिति आपकोते वेति और उसने कर लिखका लिखवाता हैं। यण आपपको देखके लेकिल कर एफ इस और गारते हैं और वा त सक्वात्वाफिए हमार्ण्स और अगर हमने क्या के लिखी तू मेट्सिस केन भी एड़ टोगेधर वो तब ही एड़ होंगे इफ दे आर सेम ऑफ ता अगर उनको ऑडर क्या हो सेम हो जैसे हम टू बाइटू के मैट्रिक्स में कौन सा मैट्रिक्स एड़ कर सकते हैं वो भी टू बाइटू का ही होना अब मैं आपको इसकी एक एग्जांपल देता हूं जैसे मान लीजिए हमने टू मेट्सिस की अडिशन करनी है मैं टू मेट्सिस ले लेता हूं कि टू फॉर शिक्स जीरो कि थ्री वान जीरो तू कर 애म ने टू मेट्सिस की एडिशन करनी है इसका पहले हमारे पास मיट्रीक्स का क्या उडर है तू रोज है टू कॉलम्स और स्केंडर है टू रोस फॉपलमस अब तभी हो पाती है कि अगर यहां पर बंटलू टू कॉलम होते हैं तो इसको सकते नहीं कर सकते अब हम इसको कैशे करेंगे हैं कि सब्सक्राइब करना है और फॉर्स त्री और सेकेंड एलिमेंट के साथ सेगेंड को एड करना है नूप्लाइब इसके बात 6 के साथ क्या प्लस होगा ? जिरो सेकंड रो का फर्स्ट एलिमेट और स्पांड इसकें रो का फर्स्ट एलिमेट से ही एडिशन होगी 6 प्लस जिरो जिरो प्लस टू अब हमारे पास जो रिजल्टिंग मैट्रिक्स है वो कौन सा बना ? तो प्लस 3, 5, 4 प्लस 1, 5, 6 प्लस 0, 6, 0 प्लस 2, तो ऐसे हमने 2 मेट्स को एड कर लिया, पहले हमने उसका ओडर चेक किया, अगर ओडर सेम हो तो ही जे 2 मेट्स से एड होंगे, ऐड और जो हमारा ओडर चेंज नहीं हुगा। को से में जा जा जाएगा यह भी जो हमारे पास रिजल्टिंग जो मैंट्रिक्स बना है वो टू बाइट टू ओडर का ही पना है मैं आपको एक और एक्जम्पल देता हूं उससे आपको अच्छे समझ लग जाएगा कि अब हमें एक और मैट्रिक्स ले लेते हैं कि अब है कि हमने पहले तो मैट्रिक्स के ओर्डर चे करने हैं इसमें एक रोहां दो कॉल्म इसमें एक रोड़ दो कॉल्म अब यह एड़ हो सकते हैं कि इनको और सेम है कि फर्स्ट एलिमेंट में हम फर्स्ट एलिमेंट को एड़ करेंगे वन प्लस थ्री टू प्लस वन इनका जो ऑडर है जिसमें हम अडिशन नहीं कर सकते हैं किन मैट्रिक्स में हम अडिशन नहीं कर सकते हैं अब हमारे पास जो फर्स्ट मेट्रिक्स है उसमें कितनी रोज है एक दो तीन और कॉल्म कितने हैं एक हैं तीन रोज एक कॉल्म और सेकंड जो हमारे पास मैट्रिक्स है एक रोज है इसमें कॉल्म कितने हैं एक दो तीन तीन कॉल्म अब इनका जो ओर्डर है हमारे पास वो मैच नहीं कर रहा इसलिए इसकी अडिशन जो वो पॉसिबल नहीं है सिर्फ उनी मैट्रिक्स की अडिशन पॉसिबल होगी जिनका और सेम होगा अगर वीडियो अच्छे लगी तो इसको लाइक कर देजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर देजिएगा थैंक्यू